नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूं nagmani से जुड़े रहस्यों के बारे में। क्या nagmani होती है? nagmani की सहायता से क्या कोई भी नाग रूप धारण कर सकता है? क्या nagmani की सहायता से अमर हुआ जा सकता है? क्या nagmani की सहायता से कोई भी मनुष्य करोड़पति बन सकता है? क्या nagmani की सहायता से अनेकों प्रकार की रहस्यमयी शक्तियां तथा सिद्धियां प्राप्त की जा सकती हैं? इस वीडियो में हम पूरी जानकारी आपको देंगे, तो आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज हम nagmani के रहस्यों से पर्दा उठाने वाले हैं अपनी इस वीडियो में और आपके कई सवालों का जवाब देने का प्रयास करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, नागों को लेकर के, जी हाँ दोस्तों, नागों को लेकर के उनकी मणियों के विषय में अनेकों चर्चाएं मिलती हैं और nagmani के ऊपर अनेकों फिल्में बनी हैं और, और तो और दोस्तों nagmani को लेकर के अनेकों लेख छपे हैं, जिससे, जिससे साबित होता है कि दोस्तों नांग, नांग की जो nagmani है वो कितनी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों चलिए हम उठाने जा रहे हैं nagmani से जुड़े रहस्यों से पर्दा। तो आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की रहस्यमय जानकारी लाते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। तो दोस्तों सबसे पहले ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की रहस्यमय जानकारी लाते रहते हैं। साथ ही साथ दोस्तों हमारी वीडियो को भी लाइक कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग लाते हैं, चांदी बनाने का प्राचीन प्रयोग लेकर के आते हैं तथा कई प्रकार की तांत्रिक औषधियों के बारे में जानकारी देते हैं, आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में जानकारी देते हैं तथा तांत्रिक साधनाओं के बारे में जानकारी देते हैं तथा पुराणों के बारे में तथा पुराणों से जुड़ी अनेकों रहस्यमयी जानकारी देते हैं। तो दोस्तों इसलिए आप सभी हमसे जुड़े रहें। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं nagmani का रहस्य। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग nagmani के रहस्यों को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा और पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। दोस्तों क्या सचमुच nagmani होती है? क्या यह nagmani केवल और केवल नागों के पास होती है? तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, जो भी मान्यताएं हैं, जो भी इससे जुड़ी कहानियां हैं, जो भी इससे जुड़े साक्ष्य हैं, उन सभी को आधार, आधार में मान करके मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात हम बात करेंगे nagmani के बारे में कि nagmani क्या नागों के पास होती है। तो दोस्तों जी हाँ, नागों के पास nagmani होती है, जी हाँ। और तो और दोस्तों ऐसी ऐसी मान्यताएं हैं कि nagmani उन नागों को मिलती है जो हजारों साल तक जी जाता है। कहने का अर्थ है दोस्तों, जैसे कि एक हजार साल तक अगर कोई नांग जी जाता है तो उसको nagmani मिलती है। एक धारणा यह भी है कि जो नांग सौ साल तक जिंदा रहता है, यानी कि सौ साल से ज्यादा तक जिंदा रह जाता है और वह अपने जीवन काल में किसी को नहीं डसता, तो उसको भी nagmani मिल जाती है। और तो और दोस्तों, जब स्वाति नक्षत्र आता है उस समय पर जो ओस गिरती है, जब उस ओस को जब नाग मुख में धारण करता है या पीता है, तब इससे भी nagmani बन जाती है, ऐसी धारणा है। साथ ही साथ दोस्तों एक और मान्यता है जिसमें जो है उन, उन नांगों को nagmani मिलती है जो नांग बुढ़े हो जाते हैं। जो भी नांग जो है आ, क्या कहते हैं कि जो शिकार करने में असक्षम होते हैं, जो शिकार नहीं कर पाते हैं और जिनको भोजन नहीं मिल पाता है, तो दोस्तों भोजन के उनके व्यवस्था के लिए जो है उन बूढ़े नांगों को nagmani दी जाती है। लेकिन दोस्तों ये जो चारों मान्यताएं हैं, जो ये चारों धारणाएं हैं, ये कहीं ना कहीं से दोस्तों आपको भ्रम में डाल सकती है कि इसमें से कौन सा क्या सही होगा। लेकिन दोस्तों इसमें बात चाहे जो भी हो, आपको एक चीज समझनी है कि दोस्तों जो भी ये तथ्य हैं, जो भी ये कड़ियां हैं, एक ना एक से जुड़ी हुई हैं। यानी कि दोस्तों, यानी कि कहने का अर्थ है कि ये कड़ियां कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। साथ ही साथ दोस्तों nagmani एक ऐसी भी धारणा है कि nagmani उन नांगों को मिलता है जो नांग बहुत ही जो है शांत स्वभाव के तथा बहुत ही बहुत ही एकदम सही ढंग से और बिना किसी को काटे अपना जीवन यापन करते हैं, उनको भी nagmani दी जाती है। लेकिन दोस्तों बात चाहे जो भी हो, लेकिन दोस्तों आज भी एक रहस्य बना हुआ है कि नांगों के पास nagmani कहाँ से आती है। आप लोगों ने देखा होगा फिल्मों में किस प्रकार से नांगों की फिल्में दिखाई जाती हैं, जो इच्छाधारी जो नांग होते हैं, और समय समय पर इच्छाधारी नांगों के ऊपर कई प्रकार की दिव्य फिल्में बनती रहती हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे आपने देखा होगा कि नगीना और इच्छाधारी नांग, नांगराज तथा नांगों की गुफा, इच्छाधारी नांग के मणि, यानी दोस्तों ऐसी अनेकों फिल्में हैं इस नाम से जो दोस्तों समाज में कहीं ना कहीं इस ओर इशारा कर रही है, इस ओर इंगित कर रही है कि nagmani होती है। दोस्तों कई लोग तो इसे एकदम झूठा मानते हैं, इसको, इसको जो है कपोल कल्पना मानते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, nagmani वास्तव में होती है। कैसे होती है दोस्तों, मैं आपको बताता हूं। जिस प्रकार से पुराणों में उल्लेख मिलता है कि जिस, जिस सर्प के पास nagmani होती है दोस्तों, वह नांग सबसे अलग होता है, अद्भुत होता है। ये nagmani नांग जो, जो नांगों के राजा होते हैं उसके पास होती है, या फिर जो नांग जो है दोस्तों जैसा कि मैंने बताया या सौ साल से ज्यादा जीवित रह जाता है बिना किसी को काटे हुए, तो उसको मिलती है, या फिर दोस्तों एक हजार जो एक हजार से ज्यादा जीवित रहता है उसको मिलती है, या फिर दोस्तों सांप जो बुढ़ा हो जाता है तब nagmani मिलती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों कहने का अर्थ है दोस्तों इसके अलावा और भी अन्य पक्ष हैं जिससे नांगों को नागमणियां दी जाती हैं। ये केवल और केवल मैंने आपको चार उदाहरण बताए हैं, चार मान्यताएं बताई हैं, चार अवधारणाएं बताई हैं, लेकिन दोस्तों इसके अलावा और भी बहुत सारे रहस्य हैं इस nagmani से जुड़े हुए कि नांगों को ऐसे nagmani दी गई। एक कथा के अनुसार नांगों को मणि जो है दोस्तों जो है उनके नांग राजाओं के द्वारा दी गई थी ताकि, ताकि वो लोग जो है आसानी से, आसानी से अपने क्रियाकलाप को संपन्न कर सकें। ऐसी अनेकों ही धारणाएं मिलती हैं जिससे मनुष्य जो है भ्रमित रहता है। और तो और दोस्तों कई विद्वानों में आज भी मतभेद हैं और जिन लोगों ने इस पहेली को सुलझाया नहीं है, जी हाँ दोस्तों, जिसने भी इन पहेलियों को सुलझाया नहीं है तो दोस्तों उसके लिए ये चीजें झूठी लगती हैं और उनको लगता है ये कल्पना है, ये सच नहीं है। लेकिन दोस्तों सचमुच nagmani होती है और दोस्तों nagmani के द्वारा कोई भी नांग आसानी से अपना रूप बदल सकता है, चाहे फिर वो इंसान का रूप बदल ले या फिर कोई जानवर का रूप बदल ले या फिर किसी पक्षी का रूप बदल ले या फिर किसी अन्य जीव का रूप धारण करके वो जो है हमारे बीच मौजूद हो सकता है, किंतु वो हमें दिखाई नहीं देता। ठीक है दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों जो इच्छाधारी नांग होता है वो बिना मतलब में ऐसी भी मानता है, किसी को परेशान नहीं करता है। और दोस्तों ये भी एक धारणा है कि जो बरगद का, जो बरगद का वृक्ष जो 800 साल या 1000 साल से ज्यादा पुराना होता है उसमें भी दोस्तों इच्छाधारी नांग का वास हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों इसके ऊपर फिल्में भी कई आई हैं और कई लेख भी छपे हैं और पुराणों में भी इसके बारे में उल्लेख मिलता है। साथ ही साथ दोस्तों जो भी ये तथ्य हैं दोस्तों, ये तथ्य कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, लेकिन कुछ तथ्य ऐसे भी हैं जिनके बारे में मैं भी नहीं जानता। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसे भी तथ्य हैं नांगों से जुड़े जो कि दोस्तों कोई भी मनुष्य सही से नहीं जानता है, मैं ही नहीं अपितु कोई भी नहीं जानता है। लेकिन दोस्तों nagmani को देखा गया है, ग्रामीण के जो लोग होते हैं, जो गांव में रहने वाले जो लोग होते हैं, जो पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, जो, जो दोस्तों जो आउट ऑफ एरिया में रहते हैं, यानी कि जो देहात में रहते हैं, वहां पर नांग ज्यादा देखे जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके वातावरण के लिए वो परिवेश बहुत अच्छा होता है। दोस्तों आज की एक घटना है, जी हाँ दोस्तों, आज की एक घटना है जिसमें आज के दिन एक nagmani देखने का दावा किया गया है, लेकिन इससे पहले भी कई बार नांगों को, नांगों को nagmani के साथ देखा गया। जैसे दोस्तों मैं आपको एक घटना बता रहा हूं मध्य प्रदेश की। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में एक, एक महिला थी जो कि बहुत ही अच्छी थी वो महिला, और उनका दिल बहुत साफ था।
और थोड़ी वो जो है गुस्सैल टाइप की थी, किंतु वो जो है हमेशा सुबह सुबह चार बजे जो है आ, खेतों में अपने किसानी बाड़ी के काम से जाया करती थी। और वहीं पास में ही एक बहुत विशाल nagmani थी जहां पर हर नाग पंचमी को दूध रखा जाता था और वहां एक पास में मंदिर भी था। और वहां पर दोस्तों एक पुरानी बामी थी जिसमें एक बहुत मोटा बिल था सांप का। और दोस्तों लोग जो है वहां पर ये तो समझते थे कि यहाँ पर सांप है, लेकिन वो लोग ये नहीं जानते थे कि यहाँ पर इच्छाधारी नाग रहता है। लेकिन दोस्तों उस समय पर जब वो महिला जब अपने अपने खेतों में सुबह सुबह जा रही थी, वैसे तो वो महिला वहां से रोज निकलती थी, लेकिन हमने उनके मुंह से ये बातें खुद सुनी है और उन्होंने हमें बताया है। उन्होंने बताया कि मैं तो हमेशा से जो है अपने खेतों में उसी रास्ते से जाती रही, लेकिन मुझे कभी नांग नहीं दिखा। किंतु एक दिन बहुत सुबह सुबह, यानी कि करीब जो समय है वो रहा होगा तीन से चार के बीच का समय रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, सुबह के तीन से चार बजे के बीच का समय रहा होगा और लगभग लगभग चार भी बजे हो सकते हैं, जैसा उन्होंने बताया वैसा मैं आपको बता रहा हूं। और उसी समय वो जब अपने खेतों में बड़े तड़के ब्रह्म मुहूर्त में जब वो जा रही थी अपने खेतों की तरफ, तब दोस्तों उन्होंने क्या देखा, उस उन महिला ने उन्होंने देखा कि जो है एक बहुत काला नांग, जी हाँ दोस्तों, एक बहुत काला नांग जो इतना काला है कि दोस्तों आप देखोगे कि ऐसा लगेगा जैसे कोई डामर, कोयले से भी काला लग रहा था और उसके स्किन से अजीब सी चमक आ रही थी। और दोस्तों वह नांग, जी हाँ दोस्तों, वह नांग अपनी मणि को रख करके घास के ऊपर, उसने उस मणि को रख करके कहां पर, घास पे, घास के ऊपर, और उसके दोस्तों गेर गेर यानी कि उसके गोल गोल जो है चक्कर काट रहा था नांग। और जो सुबह सुबह की ओस पड़ती है ना, उस ओस को पी रहा था वो इच्छाधारी नांग। और तब उन महिला ने देखा कि कि मणि ऐसी भी होती है। वो जो मणि थी, जब वो सर्प जो है मणि को निकाल के वहां रखा और उस मणि के साइड साइड में चक्कर काटने लग गया, ठीक है, और और वो जो ऊपर से ओस जो गिर रही थी घास के ऊपर, उसको वो चुग रहा था, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों उस मणि में इतनी चमक थी ना कि वो वहां का आसपास का एरिया सारा का सारा रोशनी से भर गया था। वैसे दोस्तों एक nagmani में इतनी रोशनी होती है कि वो कम से कम एक बड़े से कमरे को रोशन कर सकती है। तो दोस्तों जब उन्होंने देखा, दोस्तों जब उन्होंने देखा कि जो इच्छाधारी जो नांग है वो nagmani के साइड साइड में घूम रहा था, जी हाँ दोस्तों, जो नांग था इच्छाधारी वो nagmani के साइड साइड में घूम रहा था, जो वहां पर उसने मणि रखी हुई थी उसके आसपास जो है दोस्तों वो ऐसा कर रहा होगा ताकि कोई अगर कहीं अगर शंका हो कि कोई उसकी मणि को छीने तो उसको वो प्रोटेक्शन में रखे, अपने अपनी रक्षा में रखे, और जैसे ही कोई आए वो उसको मुंह में रख करके अपना वहां से गायब हो जाए या फिर वहां से अपने बिल में चला जाए। तो दोस्तों वो इसलिए भी कर रहा होगा। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे उस मणि के आइड साइड में वो चक्कर काट रहा था और ऊपर जो ओस गिर रही थी उसको वो पी रहा था, ठीक है।
और वहां पर जो कुछ और कुछ भी सामग्री होगी जो उसके खाने योग्य होगी, शायद वो भी खा रहा होगा। लेकिन जैसे ही उन महिला ने देखा, उन्होंने देख करके उस nagmani को देख करके आश्चर्यचकित हो गई। उन्होंने कहा कि आज तक मैंने ऐसी nagmani कभी नहीं देखी। और उन्होंने देखा और उन्होंने दूर से ही हाथ जोड़ लिया। क्यों? क्योंकि वो, वो लोग जो है स्वयं नाग को पूजते थे और उन्होंने नाग देवता को प्रणाम करा और वहां चली गई, किंतु उस नाग ने उनको नहीं देखा, ऐसा उन्होंने कहा। लेकिन पता नहीं इसमें कितनी, मतलब दोस्तों इसमें हम पक्का नहीं कह सकते कि नाग ने उनको देखा है या नहीं देखा, लेकिन उन्होंने कहा कि उनको तो नाग ने नहीं देखा, लेकिन उन्होंने देखा मणि को भी और, और जो है उस, उस नाग को भी। वो नाग बहुत मोटा था, कम से कम वो, कम से कम दोस्तों दो लाठी के बराबर था वो नाग। जी हाँ दोस्तों, वो बहुत मोटा था और दो लाठी के बराबर था वो इच्छाधारी नाग। और उन्होंने तब से, तब उन्होंने वहां देखा और उसकी रोशनी इतनी चमचमक थी, थी रोशनी, कहने का दोस्तों उस मणि की रोशनी ब्रह्म, ब्रह्म मुहूर्त में इतनी ज्यादा चमक रही थी कि दोस्तों वो जो महिला थी ना, उस मणि की तरफ देख नहीं पा रही थी। वो जैसी देख रही थी ना तो उनकी आंखें चौंधा जाती थी, यानी कि जैसी उस मणि की तरफ वो देखती थी वो महिला, तो उनकी आंखें जो है दोस्तों धुंधली हो जाती थी। जब यहाँ कहीं साइड में देखती थी वो तो उनको धुंधलापन दिखता था। लेकिन दोस्तों जैसे उन्होंने उसकी मणि से नजर हटाया और अगर वो थोड़ी देर अगर शायद और देखती तो उनका ऐसा दावा था कि शायद वो देख नहीं पाती। परंतु दोस्तों, परंतु उन्होंने हाथ जोड़ा और उन्होंने कहा और वहां से वो निकल गई। और जो, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक और बात थी, जो उनके साथ एक महिला थी, साथ में उनकी सखी थी, वो भी जाती थी, लेकिन उन महिला को नहीं दिखा, केवल और केवल जो, जो महिला रोज खेत में जाती थी उनको दिखा, लेकिन जो एक, जो उस दिन जो उनके साथ एक अन्य महिला जा रही थी उसको नहीं दिखा। तो दोस्तों शायद ऐसा भी हो सकता है कि नागराज चाहते हो कि जिसका मन साफ हो, जिसका मन पवित्र हो, वही देख पाए मेरे को। ठीक है दोस्तों, ये भी बात हो सकती है। तो दोस्तों इससे, इससे तो प्रमाणित हो जाता है कि नाग होते हैं। और उन, उन महिला ने, उन महिला ने दोस्तों अपनी आप बीती बताई है कि उन्होंने nagmani देखी है और उन्होंने nagmani के बारे में ऐसी ऐसी चर्चा की कि दोस्तों आपसे क्या बताऊं। ऐसी मान्यता है दोस्तों, जहां पर nagmani होती है वहां समय पर वर्षा होती है, वहां पर धन धान्य की कमी नहीं होती है और वहां पर कहीं ना कहीं खजाना का भंडार होता है जहां nagmani होती है। और तो और दोस्तों nagmani के द्वारा, जी हाँ दोस्तों, बड़े से बड़े रोगों का नाश किया जा सकता है और nagmani के द्वारा अमर होने की भी विद्या प्राप्त की जा सकती है। लेकिन दोस्तों nagmani से nagmani प्राप्त कर पाना इतना आसान नहीं है। दोस्तों nagmani की जो जानकारी है वो मैं केवल और केवल आपको जानकारी से उद्देश्य से बता रहा हूं। और दोस्तों आप लोग कृपा करके nagmani को खोजने का प्रयास ना करें। दोस्तों बहुत सारे लोग जो है आजकल यूट्यूब पर जो वीडियो बना रहे हैं, कहते हैं कि nagmani नहीं होती है और इसमें जो एक काला सा पत्थर होता है, इनके जो ना जहर से बन जाता है, जो इनका जो जहर होता है ये किसी को जब, जब वो जो इनका जहर होता है जब ये किसी के ऊपर इस्तेमाल नहीं करते हैं, धीरे धीरे वो जहर जो है पत्थर में ठोस रूप में बदल जाता है, फिर उसमें चमक आ जाती है। लेकिन दोस्तों आपके लिए बता देना चाहता हूं कि जो जहर से वो पत्थर बनता है ना वो अलग है, लेकिन जो nagmani है वो अलग है। जी हाँ दोस्तों, और जो जो दोस्तों जो सांप का रेस्क्यू करने वाले लोग हैं, जो सांपों को पकड़ते हैं यहाँ से वहाँ छोड़ते हैं, उनको भी इस बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आज भी ऐसी चीज़ें हैं जो विज्ञान से बहुत परे हैं, उनको भी इस चीज़ के बारे में ज्ञान नहीं है। वो दोस्तों क्या करते हैं कि दोस्तों आपने देखा होगा कि उसके सर से जो है ब्लेड मारेंगे और उसका सर से पत्थर निकाल लेंगे काला सा। वो nagmani नहीं होती है दोस्तों। दोस्तों वो तो होती होती, लेकिन वो nagmani अलग ही होती है। वो वो सांप दुर्लभ होते हैं, जैसे नागराज, हम उसको दोस्तों किंग कोबरा के नाम से जानते हैं। और जो बहुत पुराने नाग होते हैं उनके पास होती है मणियां, जो सामान्य नाग होते हैं उन नागों के पास नहीं होती हैं। और जो ये जो सांप रेस्क्यू करते हैं, जो सांपों को पकड़ते हैं यहाँ से वहाँ छोड़ते हैं और उनको जंगलों में छोड़ के आते हैं, अच्छी बात है, करना चाहिए दोस्तों। और सांपों को हमें बचाना चाहिए, क्योंकि हमारे पर्यावरण में सांप का बहुत बड़ा योगदान है संतुलन संतुलन बनाए रखने में। और सांप का जीवन भी उनको प्यारा है जैसे हमारा जीवन प्यारा होता है। लेकिन दोस्तों, लेकिन वो लोग जब ये कहते हैं ना कि इच्छाधारी नाग नहीं होता, तो दोस्तों ये बात हजम नहीं होती, क्योंकि दोस्तों उनको ज्ञान नहीं है अभी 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 वो थोड़ी जो है ना अलग परिप्रेक्ष्य में, थोड़ी दोस्तों वो वो आप ऐसे कह सकते हो कि थोड़ी वो लोग जो है ना वो अलग ही माइंड सेट के हैं थोड़ी, लेकिन वो सांपों को आज़ाद करवा रहे हैं, लोगों से बचा रहे हैं, अच्छी बात है और ऐसा करना भी चाहिए। लेकिन दोस्तों जो वो जो वो सांप पकड़ते हैं वो जहरीले बेशक हैं, और वो लेकिन वो आम सांप हैं, यानी कि जो सामान्य सांप होते हैं वैसे सांप हैं, किंतु उनके पास जो है वैसे सांप नहीं होते जो दुर्लभ होते हैं, यानी कि ये वो सांप होते हैं, ये सांप विशेष प्रकार के होते हैं। और जो इच्छाधारी जो जो इच्छाधारी nagmani वाले जो सांप होते हैं, ये सबसे अलग और हटके होते हैं और दुर्लभ होते हैं, इनकी एक विशेष जगह होती है। आई बात समझो दोस्तों। और इस पृथ्वी की धरा पर अनेकों प्रकार के, जी हाँ दोस्तों, नाग है और उनकी प्रजातियां हैं जिनके पास नागमणियां पाई जाती हैं। वैसे अगर देखा जाए इस पूरी धरती में कई प्रकार के नाग हैं, लेकिन उनमें से बहुत कम नागों के पास ही नागमणियां हैं। हर किसी नाग के पास nagmani नहीं है दोस्तों, इस चीज का भी आप ध्यान रखिएगा। क्योंकि दोस्तों मेरा मकसद और मेरा जो मकसद है दोस्तों आपको सही जानकारी देना है। मेरी वीडियो इसलिए लंबी हो जाती है कि दोस्तों मैं आपको विस्तार से बताता हूँ। कई लोगों को जो है खराब लगता है कि भैया आप जो है ना कितनी लंबी वीडियो बना देते हो, लेकिन दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए इतनी लंबी वीडियो बनाता हूं ताकि ताकि आपके ज्ञान में वृद्धि हो सके। जी हाँ दोस्तों, और ताकि आपको पता चले कि nagmani होती भी है या नहीं होती है, इसकी क्या है सच्चाई। तो दोस्तों अब पता चल गया कि दोस्तों nagmani होती है। साथ ही साथ दोस्तों जो बड़े-बड़े जो जो तांत्रिक सपेरा थे, जी हाँ दोस्तों, जो तांत्रिक सपेरा होते थे वो तांत्रिक सपेरा नागमणियों को प्राप्त करते थे, ढूंढते थे, खोजते थे, परंतु परंतु आजकल वैसे जो है सपेरा तांत्रिक वाले नहीं रहे, बहुत कम रहे हैं, ठीक है। और वो लोग क्या करते थे दोस्तों कि नागों से उनकी nagmani छीन लेते थे, जिसके जिसकी वजह से नाग मर जाते थे, ठीक है दोस्तों। तो लेकिन दोस्तों ये पाप है, लेकिन अब तो नागमणियों से नाग प्राप्त करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि इच्छाधारी जो नाग होते हैं बहुत शक्तिशाली होते हैं। और प्रयास करने का गलती भी मत करिएगा, nagmani खोजने की गलती भी मत करिएगा। अगर आपको कहीं गलती से दिख जाए पहाड़ी क्षेत्रों में, जंगली क्षेत्रों में, तो वहां से चुपचाप निकल जाइएगा, उनको प्रणाम करके, ठीक है। क्योंकि दोस्तों हमें ऐसे किसी की किसी की जो भी जो भी मणि होती है, अगर हमें सही जानकारी ना हो तो हमें उसके आसपास नहीं भटकना चाहिए। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा कि दोस्तों ये ये केवल और केवल आपको जानकारी के उद्देश्य से बताया जा रहा है। और nagmani के द्वारा अमर भी हुआ जा सकता है, लेकिन कैसे हुआ जा सकता है ये भी एक रहस्य है। लेकिन जो जो तथ्य है ऐसी मानता है कि nagmani के nagmani से अमर होने के लिए कुछ विशेष मंत्र होते हैं जिसको nagmani के सामने जपा जाता है। फिर वो nagmani वहां से एक विशेष स्थान में ले जाती है जहां अमृत कुंड होता है, और उस अमृत कुंड से उस मनुष्य को वहां से अमृत मिलता है और उसको पान करके वो अजय हो जाता है, अमर हो जाता है। और nagmani जिसके घर में होती है दोस्तों, उसके घर में पैसे इतना आ जाता सोच नहीं सकते, उसके पास हजारों एकड़ भूमि हो जाएगी, इतना अकूत संपत्ति आ जाएगी। और तो दोस्तों उसको कभी रोग दोष नहीं होगा, वो शक्तिशाली बन जाएगा। इस साथ ही साथ दोस्तों हम nagmani से जो है अनेकों प्रकार की सिद्धियां पा सकते हैं, जैसे हवा में उड़ना हो, या फिर दूसरे लोक में जाना हो, या नांग लोक में जाना हो, या फिर जो नांग लोक से या दूसरी दूसरे लोक में जाना हो, या फिर दोस्तों जो है हमें जो है पानी के अंदर जाना हो, या फिर दोस्तों हवा में उड़ना हो, या फिर दोस्तों अपने शरीर को जो है छोटा बड़ा करना हो, या फिर रूप धारण करना हो, ये सारी चीज़ें हम nagmani से कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों केवल केवल ये रहस्य केवल इच्छाधारी नाग जानता है अपनी nagmani को यूज कैसे करना है, यानी अपने nagmani का प्रयोग कैसे करना है, बहुत कम लोग जानते हैं। और जिसमें ये जानकारी है वो वो नाग पुराण है, नागों के शास्त्रों में लिखा गया है। आई बात समझ में दोस्तों? तो दोस्तों ये जो जितने भी रहस्य हैं, जितनी भी नागमणियों से जो भी ये चमत्कारी शक्तियां हैं, ये सारी की सारी जो नांग, जो नांग होते हैं ना, जिनके पास nagmani होती है, वही जानते हैं इसका सही से प्रयोग, क्योंकि वो उनकी मणि है, नांगों की अपनी nagmani है, वो भली भांति प्रकार से जानते हैं कि कि हमें अपनी nagmani का, हमें अपनी नागपड़ी का, हमें अपनी nagmani का प्रयोग कैसे करना है और हमें किस प्रयोग में लाना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए आप सभी हमसे जुड़े रहें और आने वाले समय में हम इसी तरह की जानकारी आपके लिए लाते रहेंगे। आप वीडियो देखिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।